हेलो स्टुडेंट्स यूट्यूब चैनल शोच चेस्टा के जरिये मैं डॉक्टर जेपी शर्मा आपसे मुखातिब हो रहा हूँ यह inaugural video lecture आपको समर्पित है क्योंकि आप होने वाले शोधारती हैं या आप शोधकार कर रहे हैं उन सब के लिए शोच से जुड़े हुए तमाम विश्यों चुनोतियों समस्याओं इत्याद पर हम अपने video lectures में आपसे चर्चा करेंगे या आपी का channel है मौलिक अपने में इसलिए है कि ये शोध से संबंदित जानकारी ही आपको संप्रेशित करेगा दो या नौके UGC guidelines के बाद शोध की प्रिक्रिया पूरी तरीके से परवर्तित कर दी गई है पहले क्या होता था उसे भूल जाईए आप उस मुगालते में मत रहिए कि पहले ऐसी PhD होती थी चार-पांच थीसिस से छटी थीसिस बन गई अब वो संबब नहीं है जो लोग शोध करना चाहते हैं उनको इस कठिन परिशा से गुजरना पड़ेगा इन्वस्ती के प्री-PhD एंट्रेंस एक्जाम को पास करना होगा छे महिने का कोर्सवर कंप्लीट करके उसका एक्जाम पास करना होगा अच्छे सुपरवाइजर का चैन करना होगा अच्छे सोध विशह का चैन करना होगा moralsबसे महत्वपूर अंग आपकी सोध पृक्लिया का आपके द्वारा चुना गया शोध का विशह होगा अच्छा सोध विशह आपने हबड तबड में चैन तो कर लिया लेकिन जब वेवहारिक रूप से आपने शोध कारिप्रारम किया तब आपको लगा कि इस पर शोध सामिग्री उपलब्द नहीं हो पा रही है इसलिए आप लोगों से मैं एक बात कहना चाहता हूँ ठोककर शोध समस्या या शोध विशे का चैन अच्छी तरीके से जाच परताल करने की बाद शोध से सजुड़ी हुई तमाम चुनोतियों को ध्यान में रखकर आपको करना चाहिए कौन-कौन से रिसर्ट इंसिटूशन्स हैं लाइब्रियरीज हैं उन सबकी डिस्ट आपके पास पहले बनना जबूरी है शोध गंगा पर देखिए कितना काम हो चुका है हम कुछ नहा कर पाएंगे क्या हमारे विश्वित कयले की पुस्तकाल है जहां बहुत सी पुस्तके ये उपलबद नहीं है महां क्या हम शोध सामिग्री का संकलन कर पाएंगे समभव है इस सारी चीजों को आपको सोचना होगा और लंबी प्रिक्रिया है तीन साल का समय लगेगा RDC के बाद तब आप अपने शोद प्रवंद को युनिवस्टी में सम्मिट कर पाएंगे इस दोरान में आपको शोद पत्र लिखने हैं शोद संगोस्टियों में कारशालाओं भाग लेना है इस सारी प्रिक्रिया फुल टाइम जॉब जो कहा जाता है वो है हाफ हार्टेट कोई भी एफ़र्ट आपके लिए घातक सिद्ध होगा इस इनॉग्रल वीडियो लेक्चर के माध्यम से मैं आपसे लगातार जोड़ता रहूँगा और बहुत सी इंपॉर्टेंट जो जानकारी है व्यवहारिक जानकारी है तकनीकी जानकारी है UGC के नए नए नोटिफिकेशन्स है शोद पत्र कैसे लखा जाए कौन-कौन से केर लिस्ट के UGC के शोद जर्नल्स है उनकी जानकारी कौन सी तकनीक हमें यूज करनी है शोद में शोद प्रवधी क्या है शोद करता को आज के समय में कौन-कौन सी चुनोतियां आएंगी आने वाले समय में ये सब सारी जानकारी हम इसमें शेयर करेंगे इनोग्रल वीडियो लेक्शर में अभी हम केवल एक सामान ने परचे आपसमें ले रहे हैं और दे रहे हैं आने वाले समय में बहुत कुछ इंट्रेस्टिंग इंफॉर्मेशन रिसर्च से सम्बंदित आपको वीडियो लेक्शर के माध्यम से दी जाएगी शोद एक अन्वरत प्रिक्रिया है बैज्ञानिक प्रिक्रिया है वस्तुनित्स शोद मौलिव शोद हम कैसे करेंगे यदि हम उसके लिए हम तयार नहीं है इन सब बातों पर गंभीरता के साथ मैं चर्चा करूँगा वीशेशक्यों के वीडियो लेक्शर्स आपको अप्लोड किये जाएंगे और मैं आशा करता हूँ कि शोद चेस्टा यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको बहुत अच्छी जानकारी प्राप्त होगी आपको लगेगा कि हमने यूट्यूब चैनल सुना देखा और अपना समय हमने सही तरीके से इसमें लगाया हमें बहुत सी जानकारी प्राप्त होई है यही हमारा उद्देश है कि हम आपको रिसर्च से रिलेटेट उन तमाम जानकारीयों को शेयर करें जिससे कि आप उत्क्रस्थ शोद कार को पूरा कर सकें इनी शुप कामनाओं के साथ मैं आप सब को बहुत बहुत शुप कामनाओं देता हूँ कि आप एक अच्छा शोद कार पूरा करेंगे अवश्य और अगले वीडियो लेक्शर्स में हम बहुत सी जानकारी के साथ एक बार फिर आपके सामने उपस्तित होंगे धन्यवाद कि उन्यवाद गप साथ अपस्तित विर बहुत अपस्तित कि आपके साथ इंक पस्तित